खरकावन कोत्वाली छेत रखे आईटियो करले परिसर में पुराने बिल्डिंग में पुराना रिकार चोरी होने का मामला सामने आया है आईटियो बर्खा गोड ने बताया कि बिते तीन दिनों से दस्तावेज चोरी हो रहे थे जिसकी आशंका में शुकरवार को आईटियो करमचारियों ने रहकी कर दो किशोरों को चोरी करते पकड़ा इनके पास से पांच प्लास्टिक बोरियों से भरे दस्तावेज भी बरामत किये गया है ये रद्दी एक आटो की जरिये ले जाई जा रही थी आटो चालक को भी पुलिस के सुपूर्द किया गया टी आई ने बताया दो किशोरों को रद्दी चोरी की आरोप में थाने लाया गया है इनसे पुछताच की जा रही है, रद्धी खरीदने और आटो चलक की भूमिका की जाज की जाएगी खरगाउन से जैन्त गुपता की रिपोर्ट और उनलोग को इफार करा रहे हैं, क्या नाम लिखते हैं, बर्खागों, आर्टी ओपेस सनावद रोड पर गार्ड ने एक सूचना दी थी कि उनके यहां पर एक जो आर्टी ओपेस के अंदर पीछे के जो दर्वाजा तोड़का और कुछ लड़के ने को कट्टिन तीन दिन से चुराने, सूचना पर से पुलीस और गार्ड ने, वहां से दो नाबालिक लड़कों को दस्ता वेज चुराते हुए पकड़ा था, जिनको ठाने लेकर आ गए, उनसे पुष्टाच की, पुष्टाच पर उनके द्वारा एक कबाड़ी को बेचना और कंटिनू तीन दिन से जो सास की दस्ता वेज उनको चुराना पाया गया, जिस पर से थाना कोतवाली पर अपड़ात पंजिवत किया गया है, हाँ ये कंटिनू तीन दिन से चोरी हो रही थी, गार्ड के द्वारा आज नोटिस किया गया, और सूचना दिगे थी, सूचना पर से कारवाई की उनको आटो साथ में जो दस्ता वेज चुरा रहे थे, उनको पकड़ के लेका है, और इसमें आटो मेडम स्वेम आएक के उपस्तित होके उनकी तरफ से फायर करवा रहे है, किते लोगे थे हैं, इसमें दो लड़के हैं नाबालिक और जिसको बेचा जा रहा था, कंटिन त सब्सक्राइब करें, और इसमें आपरादी की तरह मनलब उसका अपरादी गोशिप किया जाएगा, जिसका यह बेच रहे थे दो जिन से, उसके माल जबत नहीं हुआ, अभी उसको एफायर करके और इन्विस्टिकेशन के दुरान उसमें कारवाई की जाएगे, उसमें पास में लगे, डेल आइकोन को दपाना बिल्कुल बिना पुले